पाठ्यपुस्तक के एग्जाम्पल तीन पढ़ चुके हैं हम। एग्जाम्पल देखिए चार, सिद्ध कीजिए tan pi by four plus एक बटा दो कोस इनवर्स ए बटा B plus tan pi by four minus एक बटा दो कोस इनवर्स ए बटा बी बराबर टू बी बटा ए, ये सत्यापित करना है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए इनवर्स हमेशा कोणों के मान होते हैं, इसको हम थीटा मान लेते हैं, तो ये tan pi by four plus theta बन जाता है और tan pi by four plus theta का सूत्र हम इलेवेंथ में पढ़ चुके हैं, वन प्लस टेन थीटा बटा वन माइनस टेन थीटा, तो ये सरलीकरण हो जाता है। इसलिए सबसे पहले हम इसको मान लेते हैं एक बटा दो कोस इनवर्स ए बटा बी इक्वल टू थीटा। जब इसको थीटा माना है तो इसका थीटा का मान भी रखना पड़ेगा, तो ये देखो दो को इधर पक्षांतर करेंगे टू थीटा, फिर कोस इनवर्स का पक्षांतरण कोस टू थीटा का मान ए बटा बी, तो कोस टू थीटा का मान ए बटा बी ये हम मान रखेंगे। अब हम लेफ्ट हैंड साइड लेते हैं। Left hand side tan pi by four plus एक बटा दो कोस इनवर्स ए बटा B plus tan pi by four minus एक बटा दो कोस इनवर्स ए बटा बी सिद्ध करना है इसके बराबर, तो लेफ्ट हैंड साइड लिया हमने। अब यहाँ पर इसका मान ये माना है हमने एक बटा दो कोस इनवर्स ए बटा बी को क्या माना है, एक बटा दो कोस इनवर्स ए बटा बी को थीटा माना है, तो एक बटा दो कोस इनवर्स ए बटा बी के स्थान पे क्या रख दिया थीटा, तो ये बना tan pi by four plus theta plus tan pi by four और इसका मान हुआ माइनस थीटा। अब टेन ए प्लस बी का सूत्र हम लगा रहे हैं, तो देखिए <clears throat> tan pi by four plus theta, tan pi by four plus theta, tan A plus B का सूत्र लगाएंगे, tan A plus B, tan A plus tan B बटा one minus tan A tan B, A का मान पाई बाई फोर, बी का मान थीटा है। ठीक है, तो टेन ए प्लस बी के सूत्र से tan pi by four plus tan theta बटा one minus tan pi by four tan theta. इसी प्रकार इसका सूत्र लगा देंगे tan pi by four minus theta, ये आ जाएगा tan pi by four minus tan theta बटा one plus tan pi by four और टेन थीटा। ठीक है, यहाँ पर प्लस है तो प्लस ऊपर और माइनस नीचे, यहाँ माइनस है तो माइनस ऊपर, ये प्लस नीचे। ठीक है, अल्टरनेट सूत्र है। अब tan pi, pi by four यानी टेन पैंतालीस का मान कितना होता है एक, तो टेन पाई बाई फोर का मान एक प्लस टेन थीटा बटा one minus tan pi by four का मान एक गुणा टेन थीटा, टेन थीटा हो गया। तो टेन पाई बाई फोर का मान एक रखा, टेन पाई बाई फोर का मान एक रखा, तो वन माइनस टेन थीटा हुआ ये, और ये वन प्लस टेन थीटा। अब यहाँ पर one minus tan theta one plus tan theta less पर एलसीएम हो गया, one minus tan theta one plus tan theta LCM, तो ये one plus tan theta one plus tan theta से गुणा हो जाएगा वन प्लस टेन थीटा का होल स्क्वायर, ये वन माइनस टेन थीटा इस वन माइनस टेन थीटा से गुणा हुआ वन माइनस टेन थीटा का होल स्क्वायर। जब एलसीएम इनका गुणा होता है तो ये इससे गुणा हो जाता है, ये इससे गुणा हो जाता है। ठीक है, शॉर्ट मेथड आप याद रखिएगा।
तो ये वन प्लस टेन थीटा का whole square, one plus tan theta का होल स्क्वायर ये हो जाएगा one plus two tan theta plus tan square theta, और वन माइनस टेन थीटा का whole square one minus two tan theta plus tan square theta, ठीक है। और इन दोनों का गुणा ए माइनस बी और ए प्लस बी का जो गुणा होता है A square minus B square होता है, तो ये आ जाएगा one minus tan square theta, ठीक है। अब टू टेन थीटा और माइनस टू टेन थीटा ये कैंसिल, ये प्लस के टू टेन थीटा माइनस के टू टेन थीटा कैंसिल, एक और एक कितना हो गए दो, और ये टेन स्क्वायर थीटा प्लस का ये tan square theta two tan square theta हो गया, ये कैंसिल हो गया, ऐसे कट नहीं करना है, ठीक है। अब इन दोनों में दो कॉमन, दो कॉमन तो ये one plus tan square theta, ये one minus tan square theta, ठीक है। हमें इसको कोस टू थीटा के रूप में बदलना है, तो देखो ये बटे में ये पक्षांतर, ये हर अंश की जो संख्या है वो हर के हर में लिखी जा सकती है, तो one plus tan square theta को हर के हर में लिख सकते हैं, क्योंकि जैसे ये भाग करते हैं तो ये संख्या उलट उलट कर कहाँ जाती है ऊपर, तो उसी प्रकार से ऊपर अंश की जो संख्या है वो हर के हर में लिख सकते हैं। तो ये वन प्लस टेन स्क्वायर को ये हमने नीचे उतार दिया, क्यों? क्योंकि वन माइनस टेन स्क्वायर बटा वन प्लस टेन स्क्वायर ये सूत्र है आपके, हमने परसों पढ़ा था कोस टू थीटा का सूत्र। कोस टू थीटा का सूत्र टेन के पदों में वन माइनस टेन स्क्वायर बटा वन प्लस, ये कोस टू थीटा के बराबर है। और कोस टू थीटा का मान समीकरण नंबर देखो एक से, ये कोस टू थीटा ये हमने समीकरण नंबर एक से क्या है, किसके बराबर है, ए बटा बी के बराबर है। तो कोस टू थीटा का मान ए बटा बी समीकरण एक से मान रखा है, ये समीकरण एक से मान रखा तो ये बी कहाँ जाएगा ऊपर, तो ये क्या हुआ टू बी बटा ए, और यही सत्यापित करना था left hand side right hand side में, ये राइट हैंड साइड प्राप्त हुआ टू बी बटा ए, ये हमें right hand side two B बटा ए के बराबर सत्यापित करना था, ठीक है। तो इसको हमने क्योंकि समीकरण कोस टू थीटा का मान ए बटा बी है तो कोस टू थीटा के रूप में बदला है, ये वन प्लस टेन स्क्वायर को आ, हर के हर में लेके आ गए, अंश को अंश को हर के हर में लिख सकते हैं, ठीक है। ये ध्यान रखें, अंश को हर के हर में लिखा जा सकता है क्योंकि ये हर का हर कहा जाता है, अंश में जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार से ये कोस टू थीटा और कोस टू थीटा का मान ए बटा बी, बी को हम ले गए ऊपर फिर से तो टू बी बटा ए के बराबर सत्यापित हुआ। हाँ देखिए एग्जाम्पल पाँच इम्पोर्टेंट है, वैसे एग्जाम्पल चार भी इम्पोर्टेंट है, अधिकतर ये इसमें एग्जाम्पल जो है वो इम्पोर्टेंट ही हैं। तो एग्जाम्पल पाँच जो इम्पोर्टेंट है, बोर्ड नमूने का प्रश्न पत्र है, उस 2018 के बोर्ड नमूने के प्रश्न पत्र में ये बोर्ड ने जारी किया था नमूने के प्रश्न पत्र में।
और ये बोर्ड में आ चुका भी है एग्जाम्पल पाँच। तो क्या है, यदि कोस इनवर्स एक्स बटा A plus cos inverse Y बटा बी बराबर अल्फा है तो सिद्ध कीजिए कि ये सत्यापित आपको करना है। ठीक है, तो ये सत्यापित करना है तो ये जो दिया गया है इसको हम लेते हैं कि कोस इनवर्स एक्स बटा A plus cos inverse Y बटा बी बराबर अल्फा। तो cos inverse x plus cos inverse y का सूत्र लगाते हैं। ये सूत्र ये यहाँ लिखा गया है, cos inverse x plus cos inverse y का सूत्र हम पढ़ चुके हैं कि कोस इनवर्स इनका गुणा प्लस होता है तो माइनस आता है, या माइनस होता तो या प्लस होता। ठीक है, एक्स गुणा वाई और minus under root one minus इसका वर्ग एक्स स्क्वायर और अंडर रूट वन माइनस इसका वर्ग। ठीक है, तो यहाँ पर x का मान x बटा ए है, x के स्थान पे x बटा ए आ रहा है और y के स्थान पे y बटा बी आ रहा है। बस ये सूत्र लगाया कोस इनवर्स x बटा ए वाई बटा बी दोनों का गुणा minus a under root one minus इसका वर्ग एक्स स्क्वायर बटा ए स्क्वायर और अंडर रूट वन माइनस इसका वर्ग हुआ वाई स्क्वायर बटा बी स्क्वायर। ठीक है, इक्वल टू अल्फा। ये कोस इनवर्स को इधर पक्षांतर किया तो ये बनेगा कोस अल्फा। ये कोस अल्फा ये हुआ एक्स वाई बटा ए बी और minus under root one minus x square बटा ए स्क्वायर और under root one minus y square बटा बी स्क्वायर। अब देखिए हमें क्या सिद्ध करना है, ये सत्यापित करना है। इसमें रूट कहीं नहीं आ रहा है, इसका मतलब इसी से सत्यापित करना तो रूट को हटाना पड़ेगा। रूट को हटाने के लिए रूट का वर्ग करना पड़ेगा। रूट का वर्ग करेंगे तो रूट को एक तरफ, रूट वाली संख्या को एक तरफ करेंगे तो ये कोस अल्फा को तो इधर पक्षांतर करेंगे, कोस अल्फा को इधर पक्षांतर किया माइनस कोस अल्फा, तो एक्स वाई बटा ए बी कोस अल्फा इधर पक्षांतर किया माइनस कोस अल्फा, ये रूट वाली संख्या इधर पक्षांतर कर दी, under root one minus cos x square बटा a square under root one minus y square बटा बी स्क्वायर इधर पक्षांतर किया माइनस का है तो ये प्लस का। दोनों तरफ वर्ग करने पर, वर्ग करने पर तो इसका जो होगा होल स्क्वायर और रूट का वर्ग रूट हटेगा, इस रूट का वर्ग हटेगा, रूट का मतलब घात आदि, आदि घात आदि का वर्ग जब करते हैं घात आदि कैंसिल हो जाती है, यानी कि रूट का वर्ग ये हट गया रूट। अब इधर वर्ग किया हमने, वर्ग किया तो ये हो जाएगा पहली संख्या का वर्ग यानी एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर बटा ए स्क्वायर बी स्क्वायर, इनका गुणा और दुगना, तो दुगना हो गया दो इंटू इसका गुणा एक्स वाई बटा ए बी और कोस अल्फा से गुणा, ठीक है, इन दोनों का गुणा और दुगना, तो दुगना दो और एक्स वाई बटा ए बी कोस अल्फा, इसका वर्ग हुआ कोस स्क्वायर अल्फा, ठीक है। अब इन दोनों का गुणा करते हैं तो पहले वन को इससे गुणा कर देते हैं, फिर इसको इससे, तो वन का वन से गुणा वन, वन का माइनस एक्स स्क्वायर बटा ए स्क्वायर से गुणा माइनस एक्स स्क्वायर बटा ए स्क्वायर, तो वन से गुणा हुआ इसका। अब माइनस वाई स्क्वायर बटा बी स्क्वायर का वन से गुणा माइनस वाई स्क्वायर बटा बी स्क्वायर, माइनस माइनस का गुणा हो जाएगा प्लस और इन दोनों का गुणा होगा एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर बटा ए स्क्वायर बी स्क्वायर। तो देखिए एक तो ये कैंसिल हो गई संख्या एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर बटा ए स्क्वायर बी स्क्वायर, इधर भी है इधर भी है, तो ये कैंसिल, ठीक है।
और इस एक्स स्क्वायर बटा ए स्क्वायर को इधर पक्षांतर करेंगे, वाई स्क्वायर बटा बी स्क्वायर को इधर पक्षांतर करेंगे और कोस स्क्वायर अल्फा को इधर पक्षांतर करेंगे। क्यों? क्योंकि देखो हमें सिद्ध क्या करना है, ये सिद्ध करना है। एक्स स्क्वायर बटा ए स्क्वायर हमें लेफ्ट हैंड साइड में चाहिए, वाई स्क्वायर बटा बी स्क्वायर ये चाहिए, ये माइनस टू एक्स वाई बटा ए बी कोस अल्फा ये चाहिए। तो देखो ये आ चुका है, ये minus two cos minus two x y बटा ए बी कोस अल्फा ये आ चुका है। ये माइनस एक्स स्क्वायर बटा ए स्क्वायर इधर पक्षांतर, ये तो कैंसिल हो गया, तो इसको इधर पक्षांतर किया प्लस का, ये माइनस टू ये इसको इधर पक्षांतर किया प्लस एक्स स्क्वायर बटा ए स्क्वायर बी बटा ए स्क्वायर, और ये माइनस का टू एक्स वाई बटा ए बी कोस अल्फा ऐसे कैसे लिखा, और माइनस वाई स्क्वायर बटा बी स्क्वायर को इधर पक्षांतर कर दिया, प्लस वाई स्क्वायर बटा ए बी स्क्वायर हुआ, और ये cos alpha cos square alpha को इधर पक्षांतर कर दिया। बस ये लो आपका सत्यापन, ये देखो ये कैंसिल हो गया, और वन माइनस कोस स्क्वायर क्या होता है, साइन स्क्वायर, तो ये सिद्ध हो गया आपका, सत्यापित हो गया। प्रश्न में कुछ भी नहीं है, कोस इनवर्स का सूत्र लगाकर और कोस इनवर्स को उधर पक्षांतर कर दिया, फिर रूट वाली संख्या को पक्षांतर कर दिया, वर्ग कर दिया, जो संख्या कैंसिल हो गई कैंसिल कर दिया और व्यवस्थित कर दिया। कैसे क्या सिद्ध करना उसके अनुसार व्यवस्थित कर लिया, एक्स स्क्वायर बटा ए स्क्वायर, और ये चाहिए हमें इधर लेफ्ट हैंड साइड में, और कोस स्क्वायर अल्फा को उधर पक्षांतर, तो ये साइन स्क्वायर अल्फा सत्यापित हो गया। तो बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, ठीक है। एग्जाम्पल देखो छठा, निम्न समीकरण हल करना है, समीकरण को हल करना है, सत्यापित नहीं करना है, ठीक है। बहुत से हमने देखा एग्जाम में बच्चे सिद्ध करने बैठ जाते हैं कि लेफ्ट हैंड साइड बराबर राइट हैंड साइड सत्यापित करने बैठते हैं, लेकिन यहाँ देखो इधर लेफ्ट हैंड साइड में ए और बी है, राइट हैंड साइड में एक्स है। हम ये ए को बी के बराबर या ए को एक्स के बराबर या ए और बी के पदों को एक्स के बराबर सत्यापित नहीं कर सकते, जबकि आपको कोई कंडीशन नहीं देगी। तो यहाँ ये समीकरण, निम्न समीकरण को हल करना, हल करने का मतलब है एक्स का मान ज्ञात करना है, ठीक है, ये ध्यान रखेंगे कि समीकरण को हल करना। तो प्रश्न को पूरा पढ़े आप, क्या कह रहा है, निम्न समीकरण को हल करना है, हल करना है। तो देखो कैसे हल करते हैं। तो यहाँ कोस इनवर्स, ठीक है, वन माइनस ए स्क्वायर बटा one plus a square, cos inverse one minus b square बटा one plus b square equal to two tan inverse x. इस प्रकार की कोई राशियाँ आती है वन माइनस ए स्क्वायर बटा वन प्लस ए स्क्वायर, ठीक है, या जैसे मैं और कहता हूँ इस प्रकार से ये है आपके तीन राशियाँ, one minus a square, one plus a square और टू ए।
ए के पद में है, और अगर बी के पद में लिखते हैं तो one minus B square, one plus B square और टू बी। कहने का मतलब है कोई भी अक्षर हो सकता है, ए हो, बी हो या सी हो, one minus C square, one plus C square और टू सी। ये तीन राशियाँ इस प्रकार हैं कि इनमें से कोई भी दो राशियाँ अगर अंश और बटा हर में हो, कोई भी दो राशियाँ अंश जैसे ये बटा ये हो, वन माइनस ए स्क्वायर बटा वन प्लस ए स्क्वायर हो, या टू ए बटा वन माइनस ए स्क्वायर हो, या टू ए बटा वन प्लस ए स्क्वायर हो, सीधा सीधा है ए बराबर टेन थीटा प्रतिस्थापन करेंगे, क्योंकि सूत्र है ये वन माइनस टेन स्क्वायर बटा वन प्लस टेन स्क्वायर का सूत्र अभी अभी हमने लिखा था, one minus tan square theta बटा one plus tan square theta equal to cos two theta होता है, कोस टू थीटा होता है, या टू टेन थीटा बटा one minus tan square theta tan two theta का सूत्र होता है, और टू टेन थीटा बटा one plus tan square theta ये साइन टू थीटा का सूत्र होता है। ठीक है, तो वन माइनस ए स्क्वायर बटा वन प्लस ए स्क्वायर के रूप में है ये। ठीक है, टू ए बटा वन माइनस ए स्क्वायर के रूप में है, टू ए बटा वन प्लस ए स्क्वायर के रूप में। तो इस प्रकार की कोई राशियाँ आती है वन माइनस ए स्क्वायर बटा वन प्लस ए स्क्वायर, ठीक है, या one minus B square one plus B square या टू बी के रूप में कोई राशियाँ आती हैं। कहने का अर्थ है योग, अंतर या गुणे के दो गुणे के रूप में ये राशियाँ आती हैं तो वहाँ पर टेन का प्रतिस्थापन करना चाहिए इनवर्स फलनों में। ठीक है, ये हम अवकलज में भी प्रतिस्थापन करेंगे और समाकलन में ऐसी राशियाँ आती हैं तब भी हम प्रतिस्थापन करेंगे। ठीक है, तो ध्यान रखेंगे। ठीक है, आगे भी हम इस प्रकार से ये कोई ऐसी कोई राशियाँ आती है one minus A square one plus A square और टू ए, और या one minus x square one plus x square two x, A के स्थान पे एक्स आ जाता है तो एक्स बराबर टेन थीटा प्रतिस्थापन करेंगे। तो इस प्रकार की कोई राशियाँ हैं, इनमें से किन्हीं तीन में से किन्हीं तीन में से कोई भी दो अंश और हर में हो, अंश बटा हर के रूप में हो, तो वे राशि उन राशियों को टेन में प्रतिस्थापन करके हम सरल कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए ए बराबर हम प्रतिस्थापन करेंगे टेन थीटा, ठीक है, और बी का मान हम रखेंगे क्योंकि ए अलग राशि है बी अलग राशि है, तो बी का मान हम टेन फाइव मान लेंगे, टेन थीटा नहीं मानेंगे। क्यों? अगर टेन थीटा मान लिया तो ए और बी फिर बराबर हो जाएगा। तो यहाँ ए का मान टेन थीटा रखा है तो फिर बी का मान हम रखेंगे टेन फाइव। कोई भी थीटा के स्थान पे आप कैपिटल ए रख ले सकते हो, तो ए बराबर टेन कैपिटल ए, बी बराबर टेन कैपिटल बी मान सकते हो। तो जब ए बराबर टेन थीटा माना है तो ये टेन इनवर्स ए किसके बराबर हुआ, थीटा के बराबर, तो थीटा का मान हुआ टेन इनवर्स ए, फाइव का मान हुआ टेन इनवर्स बी, ये हम अंत में मान रखेंगे। ठीक है, तो अब हम लेते हैं ये समीकरण कि समीकरण क्या है, cos inverse one minus A square plus one plus A square, cos inverse one minus B square one plus B square और two tan inverse x. A का मान रख दिया हमने यहाँ पर, ए का मान कितना है टेन थीटा, तो ये हुआ one minus tan square theta बटा one plus tan square theta, A का मान रखा। इसी तरह बी का मान टेन फाइव रखा तो ये टेन स्क्वायर फाइव बटा वन प्लस कोस इनवर्स, ये ऐसे कैसे लिख दिया वन माइनस और बी का मान रखा टेन स्क्वायर फाइव और ये बी स्क्वायर का मान टेन स्क्वायर फाइव, ठीक है। अब ये सूत्र अभी अभी बताया था वन माइनस टेन स्क्वायर बटा वन प्लस टेन स्क्वायर किसका सूत्र है, कोस टू थीटा का, ठीक है। यहाँ थीटा है तो थीटा लिखेंगे आप। और ये किसका सूत्र हो गया कोस टू फाइव, ये थीटा की, अब यहाँ थीटा के स्थान पे फाइव है तो कोस टू फाइव, कोण फाइव है तो फाइव लिखो, तो ये कोस टू फाइव का सूत्र है, ये कोस टू थीटा का सूत्र हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए आपको सूत्र बताए थे कोस इनवर्स कोस से कैंसिल हो गया, टू थीटा कोस इनवर्स से कोस कैंसिल, टू फाइव हो गया और इक्वल टू ये हुआ टू टेन इनवर्स, दो दो दो, दो का भाग देने पर theta plus phi equal to tan inverse x. अब थीटा का मान, थीटा का मान टेन इनवर्स ए, तो थीटा का मान हमने रख दिया टेन इनवर्स ए, फाई का मान कितना है टेन इनवर्स बी, तो ये फाई का मान टेन इनवर्स बी रख दिया, इक्वल टू क्या है टेन इनवर्स एक्स, ठीक है। यहाँ tan inverse A plus tan inverse B का फिर से सूत्र लगा दिया हमने, tan inverse A plus B बटा one minus A B, tan inverse A plus tan inverse B important सूत्र है, सूत्र लगा दिया हमने tan inverse A plus B बटा वन माइनस ए बी, दोनों तरफ से टेन इनवर्स कैंसिल, तो एक्स बराबर एक्स का मान क्या हुआ, एक्स का मान ए प्लस बी और बटा वन माइनस ए बी। अब ये ध्यान रहे थीटा प्लस फाइव बराबर टेन इनवर्स एक्स, यहाँ से हम दूसरी प्रकार से भी हल कर सकते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पर क्या है theta plus phi equal to tan inverse x, तो मैं लिखता हूँ यहीं से आप theta plus phi equal to tan inverse x, यहाँ पर हमने थीटा और फाई का मान रखकर सरल किया। अब यहाँ से x बराबर ऐसे, ये x बराबर टेन को इधर पक्षांतर करो, tan theta plus phi equal to x, तो x का मान इससे भी प्राप्त हो जाता है। अब टेन ए प्लस बी का सूत्र क्या होता है, टेन थीटा टेन फाई बटा one minus tan theta tan phi equal to x, और टेन थीटा का मान हमने क्या माना था, ये टेन थीटा का मान हमने माना था ए और टेन फाई का मान बी, तो टेन थीटा के स्थान पे ए रख दो, टेन फाई का मान बी रख दो, वन माइनस ए बी। तो ये देखो x का मान इससे भी ज्ञात कर सकते हैं, तो x का मान ए प्लस बी बटा वन माइनस ए बी, ऐसे भी हम ज्ञात कर सकते हैं कि टेन इनवर्स को पक्षांतर, ठीक है। तो हमने यहाँ पर ए और थीटा और फाई का मान रखकर और फिर सूत्र लगाया, यहाँ पर टेन इनवर्स को इधर पक्षांतर करके और सूत्र लगाकर फिर टेन थीटा टेन फाई का मान रखा, तो ऐसे भी कर सकते हैं प्रश्न को, ठीक है। तो यहाँ पर आप ऐसे कर लो, एक ही कोई विधि एक दिमाग में रखें आप, ठीक है।
दोनों प्रकार से आप कर सकते हैं। तो थीटा के स्थान पे हमने रखा थीटा का मान क्या रख दिया, टेन इनवर्स ए और टेन इनवर्स बी, और फिर tan inverse A plus tan inverse B का सूत्र लगाया, टेन इनवर्स कैंसिल, एक्स का मान ये प्राप्त हुआ। अब है एग्जाम्पल नंबर सात, ठीक है। एग्जाम्पल नंबर सात क्या है, सिद्ध कीजिए cos tan inverse sine cot inverse x equal to, ये सत्यापित करना है, ठीक है। अब यहाँ थोड़ा सा ध्यान रहेगा कि कोट इनवर्स एक्स, इसको अगर हम थीटा मान लें तो ये किसका मान होगा, साइन थीटा। तो साइन थीटा का मान पहले हम एक्स में ज्ञात करेंगे, ठीक है। और जब उसकी वैल्यू एक्स में ज्ञात हो जाएगी फिर टेन इनवर्स जो राशि है एक्स में उसको हम मानेंगे फाई, और फिर कोस फाई का मान निकालना है और कोस फाई का मान ये आ जाना चाहिए। तो सबसे पहले हमने मान लिया कोट इनवर्स एक्स को थीटा, अंदर से बाहर की तरफ चलेंगे। ऐसे प्रश्नों में हम अंदर से बाहर की तरफ चलेंगे कि पहले इसको मानेंगे, फिर इसका मान, फिर इसका मान निकालेंगे। तो कोट इनवर्स एक्स को हमने थीटा मान लिया तो ये जाएगा थीटा। तो इसको इधर पक्षांतर करने पर कोट थीटा का मान कितना हुआ, एक्स। अब हमने इसको अगर थीटा माना है तो हमें किसका मान निकालना पड़ेगा, साइन थीटा का मान। तो साइन थीटा का मान ज्ञात करेंगे, लेकिन साइन थीटा का मान हम ज्ञात कर सकते हैं क्योंकि हमें वैल्यू पता है किसकी, कोट थीटा की। साइन थीटा की वैल्यू हमें देखो एक्स में प्राप्त करनी है, ये एक्स में इक्वल टू एक्स, तो साइन थीटा की वैल्यू एक्स में प्राप्त करनी तो एक्स का मान क्या कोट थीटा, तो साइन थीटा को पहले कोट थीटा में परिवर्तित करेंगे। तो कैसे परिवर्तित करेंगे कि साइन को हम कोसेक में परिवर्तित कर सकते हैं, एक बटा कोसेक लिख सकते हैं, और कोसेक स्क्वायर बराबर होता है वन प्लस कोट स्क्वायर, तो कोसेक का मान हो जाएगा under root one plus cot square, ठीक है। कोसेक थीटा बराबर under root one plus cot square होता है। सेक बराबर क्या होता है, under root one plus tan square होता है, तो कोसेक बराबर under root one plus cot square. और कोट थीटा का मान कितना है, एक्स, तो ये हुआ under root one plus x square, cot theta का मान एक्स रखा तो एक्स स्क्वायर हुआ, समीकरण नंबर एक। ये साइन थीटा का मान हमें मालूम हुआ। अब हम लेते हैं left hand side, cos tan inverse sine cot inverse x. Cot inverse x को हमने क्या माना, थीटा, तो इसके स्थान पे थीटा रखेंगे तो ये बनेगा कोस टेन इनवर्स और साइन, और इसका मान रख दिया हमने थीटा, क्योंकि कोट इनवर्स एक्स किसके बराबर है, थीटा के तुल्य है। अब साइन थीटा का मान समीकरण नंबर एक से साइन थीटा का मान रख दिया हमने एक बटा under root one plus x square, ये हुआ आपका समीकरण नंबर दो, क्योंकि साइन थीटा का मान समीकरण नंबर एक से एक बटा under root one plus x square समीकरण एक से, ये मान हमने साइन थीटा का मान रखा। अब इसको अगर मैं फाई मान लेता हूँ तो हमें लेफ्ट हैंड साइड यानी कि कोस फाई का मान निकालना पड़ेगा, तो इसलिए हमने फिर से पुनः मान लिया कि टेन इनवर्स एक बटा under root one plus x square, ठीक है, इसको हमने क्या मान लिया, फाई मान लिया। तो टेन फाई का मान, टेन फाई का मान कितना हुआ, एक बटा under root one plus x square हुआ। तो ये समीकरण नंबर तीन, तो टेन फाई का मान ये हुआ। हम इसको फाई मान रहे हैं तो हमें किसकी वैल्यू निकालनी है, कोस फाई की।
कोस फाई की मान निकालना है, लेकिन हमें टेन फाई का मान पता है, तो कोस फाई का मान निकालना है टेन फाई से, टेन फाई से तो कोस फाई को टेन फाई में बदल बदलेंगे, जैसे हमने साइन को किसमें बदला, कोसेक में, फिर कोट में। उसी प्रकार कोसेक फाई को एक बटा सेक लिख सकते हैं और सेक को हम लिख सकते हैं एक बटा under root one plus tan square. Sec बराबर होता है, सेक स्क्वायर बराबर होता है वन प्लस टेन स्क्वायर, तो सेक बराबर हो जाएगा under root one plus tan square. Tan phi का मान ये हमने रख दिया, टेन फाई का मान ये रखा समीकरण नंबर तीन से। टेन फाई का मान है एक बटा root one plus x square, तो टेन स्क्वायर का मान हो जाएगा एक बटा रूट हटेगा वन प्लस एक बटा one plus x square, tan square का मान एक बटा वन प्लस एक्स स्क्वायर। अब इसका सरलीकरण करेंगे तो one plus x square LCM, तो ये one plus x square plus one, तो ये under root one plus x square का जाएगा ऊपर, और ये एक रे कितना होगा दो plus x square root two plus x square, two plus x square root में, और ये रूट का वन प्लस एक्स स्क्वायर ऊपर आ जाएगा, तो रूट ऊपर आ जाएगा ये आपके। तो कोस फाई का मान ये root one plus x square ऊपर आ गया और एक और एक दो root two plus x square हो गया, ठीक है। इसको हम लिख सकते हैं under root one plus x square को एक्स स्क्वायर प्लस वन लिख सकते हैं और टू प्लस एक्स स्क्वायर को एक्स स्क्वायर प्लस टू लिख सकते हैं। इस ये आपका क्या हुआ, root one plus x square ऊपर आ जाएगा और under root two plus x square ये, और ये आ जाएगा आपके, इसको एक्स स्क्वायर प्लस वन लिख सकते हैं और इसको एक्स स्क्वायर प्लस टू लिख सकते हैं अंडर रूट का। ये समीकरण नंबर चार। तो हमारा लेफ्ट हैंड साइड है समीकरण नंबर दो से। समीकरण नंबर दो जो था कोस टेन इनवर्स एक बटा under root one plus x square, पीछे समीकरण नंबर दो देख सकते हो आप, कोस टेन इनवर्स एक बटा under root one plus x square था। तो अब ये हुआ हमने किसके मान, किसके बराबर माना, फाइव के बराबर। टेन इनवर्स एक बटा under root one plus x square को हमने फाइव माना था, इसके स्थान पे फाइव लिख सकते हैं, तो ये बना कोस फाइव, और कोस फाइव का मान ये रख दिया हमने under root x square plus one और बटा under root x square plus two, और यही हमें सिद्ध करना था राइट हैंड साइड, ठीक है। तो इस प्रकार से ये प्रश्न सत्यापित हुआ। पहले हमने कोट इनवर्स एक्स को थीटा माना है और फिर साइन थीटा की वैल्यू निकाली है उससे, और फिर हमने टेन इनवर्स, इस टेन इनवर्स एक बटा under root one plus x square को फाइव माना है, तो टेन फाइव का मान एक बटा under root one plus x square से हमने कोस फाइव की वैल्यू निकाली एक बटा सेक बनाकर, और एक बटा सेक को हमने लिखा एक बटा under root one plus tan square phi. Tan square phi का मान रखकर सरल किया तो ये आ गया, तो कोस फाइव की वैल्यू ही ये लेफ्ट हैंड साइड के तुल्य है। अब एग्जाम्पल नंबर आपके हैं आठवां, देखिए निम्न समीकरण को हल करो। फिर से समीकरण को हल करना यानी x का मान निकालना है। तो यहाँ पर देखिए टेन इनवर्स एक बटा ए माइनस वन और इक्वल टू टेन इनवर्स एक बटा एक्स प्लस टेन इनवर्स एक बटा ए स्क्वायर माइनस X plus one. थोड़ा सा समीकरण का अवलोकन करो, हर में यहाँ पर दो राशियाँ हैं, यहाँ हर में एक राशि है और ये हर में तीन राशियाँ हैं। अगर tan inverse x plus tan inverse y का सूत्र इसमें लगाया तो ये तीन राशियों को एक राशि के साथ में हल करना पड़ेगा, ठीक है। और अगर मैं इसको इधर पक्षांतर कर देता हूँ तो दो राशि को एक राशि के साथ में हल करना पड़ता है। तो एक तो दो राशि को एक राशि के साथ में हल करते हैं और एक तीन राशि को एक राशि के साथ में हल करते हैं। ये थोड़ा सा कठिन होता है कि तीन राशि को एक राशि के साथ हल करते हैं तो थोड़ा सा कठिन बन जाता है, क्योंकि दो राशियाँ तीन राशियों से थोड़ा सा आसान पड़ता है। तो इसलिए हम थोड़ा सा सरलीकरण, क्योंकि समीकरण को सरल करना है, हल करना मतलब सरल तरीके से हल करो आप, तो इसको हम इधर पक्षांतर कर देंगे टेन इनवर्स एक बटा एक्स को। वैसे आप यहाँ से कर सकते हो, लेकिन थोड़ा सा जटिल क्वेश्चन हो जाएगा। इन दोनों में सूत्र लगाकर फिर हल करोगे तो सूत्र गलत हो जाएगा आपका, थोड़ा सा जटिल क्वेश्चन हो जाएगा। कर सकते हैं, लेकिन इसको थोड़ा आसानी के लिए इधर पक्षांतर कर दिया हमने, टेन इनवर्स एक बटा एक्स और टेन इनवर्स एक बटा ए माइनस वन, क्योंकि इनको हल करना साथ में थोड़ा सा आसान रहेगा। अब इसमें tan inverse x minus tan inverse y का सूत्र लगाएंगे। Tan inverse x minus tan inverse y का सूत्र पढ़ चुके हैं, फिर से एक बार फिर लिख देता हूँ मैं। ये tan inverse x minus tan inverse y का सूत्र क्या होता है, टेन इनवर्स बाहर और ये हो जाएगा एक्स माइनस वाई बटा वन प्लस एक्स वाई, ठीक है, माइनस है तो माइनस ऊपर और प्लस नीचे, ठीक है, एक्स माइनस वाई बटा वन प्लस एक्स वाई, ठीक है, तो दोनों का अंतर बटा वन प्लस दोनों का गुणनफल इस प्रकार से। तो ये एक्स है और ये वाई है, तो टेन इनवर्स ये हुआ एक बटा a minus one x minus ये वाई एक बटा एक्स और वन प्लस ये एक्स का मान एक बटा ए माइनस वन और वाई का मान एक बटा एक्स, इसको ऐसे कैसे लिख दिया, टेन इनवर्स एक बटा a square minus x plus one को इस तरह लिख दिया। अब दोनों तरफ से tan inverse tan inverse cancel, तो ये बच गया आपका लेफ्ट हैंड साइड और इधर राइट हैंड साइड में ये शेष बच गया। अब इसको सरल करते हैं हम, तो सरल करते हैं तो देखो इन दोनों का गुणा लसप है, तो इन दोनों का गुणा लसप सेम है, अंश और हर में एलसीएम सेम है, तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। ए माइनस वन गुणा एक्स और ए माइनस वन गुणा एक्स कैंसिल हो जाएगा, ये एक्स जो है वो वन से गुणा हो जाएगा, क्योंकि ये लसप लेते हैं तो ये इससे गुणा और ये इससे गुणा हो जाएगा, तो ये <clears throat> ए एक्स से गुणा हुआ एक्स और ये माइनस ए माइनस वन से गुणा होगा माइनस ए और माइनस वन का माइनस वन से गुणा क्या हो जाएगा प्लस वन, ठीक है, एक्स और ये माइनस वन से गुणा होगा माइनस ए और ये माइनस वन माइनस वन से गुणा प्लस वन, ये एक्स गुणा ए माइनस वन, इन दोनों का गुणा किससे गुणा होगा एक से, तो ए एक्स माइनस वन इसको अगर गुणा करते हैं तो a x minus x, a x minus x ये <clears throat> वन से गुणा होगा तो ये वन से गुणा हुआ ए एक्स माइनस एक्स और प्लस वन इंटू वन कितना हुआ वन हुआ, ठीक है।
अब इधर दोनों तरफ वर्ष गुणा करने पर तो x minus a plus one का गुणा किससे हो जाएगा, a square minus x plus one से, और ये a x minus x plus one वृद्ध गुणा करने पर, ठीक है। अब इन दोनों का गुणा करते हैं, तो सबसे पहले मैंने x से गुणा कर दिया, देखो x का ए स्क्वायर से गुणा ए स्क्वायर एक्स, फिर x का x से गुणा माइनस एक्स स्क्वायर, फिर x का गुणा वन से प्लस एक्स। अब <clears throat> माइनस ए से गुणा माइनस ए क्यूब, फिर माइनस माइनस गुणा करेंगे प्लस ए गुणा एक्स हो जाएगा, और फिर माइनस ए का वन से गुणा माइनस ए आ गया, फिर वन से गुणा करेंगे इसको तो ए स्क्वायर, फिर माइनस एक्स और प्लस वन, और ये ऐसे के ऐसे लिखेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए ये ए एक्स प्लस का, ये ए एक्स प्लस का इधर कैंसिल हो गया, ये प्लस का एक्स और ये माइनस का एक्स ये कैंसिल हो गया, ये प्लस का वन और ये प्लस का वन ये कैंसिल हो गया, तो ये पद बच गया आपका एक दो तीन चार पाँच और ये छः पद, ये शेष बच गए आपके, ठीक है। तो ये पद बच गए आपके, तो ए स्क्वायर एक्स, ठीक है, ए स्क्वायर एक्स ये बचा, ये माइनस एक्स स्क्वायर, ये माइनस ए क्यूब, ये माइनस ए, ठीक है, minus a plus a square, और इस माइनस एक्स को इधर प्लस एक्स इधर पक्षांतर कर दिया हमने, ठीक है। तो ये आपका प्लस एक्स बराबर जीरो, तो ये छः पद बच गए। अब इसको हम थोड़ा व्यवस्थित करेंगे, तो देखो ये दो घात और एक घात कितना है, तीन घात, और ये तीन घात, इनको पास पास में रख देते हैं, तीन घातों वालों को पास में रख दिया। ये द्विघात है, ये द्विघात है, तो इन द्विघातों वालों को पास में रख दिया, और ये सिंगल घात और ये सिंगल घात, तो ये सिंगल घातों को पास में रख दिया, ठीक है। इसमें ए स्क्वायर कॉमन लेते हैं तो क्या बनता है, एक्स माइनस ए। व्यवस्थित इस प्रकार करें कि इन दोनों को देखो तीन घातों वाला को पास में रखा तो ए स्क्वायर कॉमन लेने पर एक्स माइनस ए बन रहा है। इसका मतलब जो द्विघात में है वो एक्स वाला पद पहले और बाकी बाद में, और एक घात वाले में भी एक्स वाला पद पहले और बाद में। तो इसमें a square common x minus a, इसमें minus common x square minus a square, ये माइनस प्लस क्या बन जाएगा माइनस, और ए स्क्वायर, ये एक्स माइनस ए बराबर जीरो। इसके गुणनखंड एक्स माइनस ए आ रहा है, इसके गुणनखंड x minus a x plus a होता है, ये एक्स माइनस ए है। तो देखो इस पद में एक्स माइनस ए, इस पद में एक्स माइनस ए और ये एक्स माइनस ए, ये एक्स माइनस ए क्या हुआ कॉमन तीनों पदों में, ये एक दो तीन, तीन पद हैं, इसमें x minus a common, x minus a common लेंगे तो यहाँ से बचेगा ए स्क्वायर माइनस एक्स प्लस ए और एक्स माइनस ए का भाग एक्स माइनस ए में ए में देंगे, प्लस वन बचेगा यहाँ, ठीक है। ये हुआ माइनस एक्स और माइनस ए। अब या तो ये जीरो के बराबर होगा या ये जीरो के बराबर होगा, तो इसको जीरो के बराबर रखा या ये कोष्ठक जीरो के बराबर, तो इससे x का मान आ गया a, और ये माइनस एक्स को इधर पक्षांतर कर दो प्लस एक्स आएगा, तो x बराबर x बराबर ये माइनस एक्स जब इधर पक्षांतर करेंगे तो a square minus a plus one के बराबर आ गया, तो यह x का मान ये दोनों प्राप्त हो गए आपके, ठीक है। तो एग्जाम्पल आठवां इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो इस प्रकार से ये हमने एग्जाम्पल किए हैं, कल हम और एग्जाम्पल करेंगे इसमें।